नमस्कार, India News Entertainment देख रहे हैं आप। मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। संडे को FIFA World Cup 2022 बेहद खास बन गया। यहाँ कतर के लुसैल स्टेडियम में अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच मुकाबला हुआ तो इस मैच को बॉलीवुड एक्ट्रेस deepika padukone की मौजूदगी ने भी बहुत स्पेशल बना दिया। इस दौरान पठान एक्ट्रेस ने FIFA World Cup 2022 की ट्रॉफी लॉन्च करने के साथ ही एक अचीवमेंट अपने नाम कर लिया। दरअसल भारत को फिर से प्राउड कराते हुए deepika padukone fifa trophy की रिवील करने वाली पहली इंडियन बनी है। सुपरस्टार और भारत की सबसे बड़ी ग्लोबल एम्बेसडर फीफा विश्व कप ट्रॉफी को एक स्पेशली कमीशन किए गए ट्रक में ले गए और लुसैल स्टेडियम में इसको रिवील किया। छह दशमलव एक सौ पचहत्तर किलोग्राम वजनी और 18 कैरेट सोने और मैलाकाइट से बनी ट्रॉफी को कुछ खास लोग ही छू सकते हैं और पकड़ सकते हैं। फीफा वर्ल्ड कप के पूर्व विनर और हेड्स ऑफ स्टेट इसमें शामिल है। ऐसे में बॉलीवुड एक्ट्रेस deepika padukone सहित पूरे भारत के लिए ये बेहद खास पल बना। ट्रॉफी लॉन्च के दौरान दीपिका ने एक स्पेनिश फुटबॉलर इकर कैसिलस फर्नांडिस के साथ एंट्री की थी। ये मोमेंट भी काफी एक्साइटमेंट भरा रहा। White shirt, brown overcoat, black belt और अपनी अरबों डॉलर के स्माइल में deepika padukone इवेंट में काफी स्टाइलिश और अट्रैक्टिव लगी। दीपिका के इस लुक ने फैंस को काफी इंप्रेस भी किया और एक्ट्रेस की काफी तारीफ भी हो रही है। इस दौरान खचाखच भरे स्टेडियम में मौजूद ऑडियंस भी पठान एक्ट्रेस को अपने कम-, कैमरे में क्लिक करने के लिए बेताब दिखे। अपने करियर के दौरान सुपरस्टार deepika padukone ने अपने देश भारत को गर्व करने के लिए कई कार्य दिए हैं। एक्ट्रेस, प्रोड्यूसर, एंटरप्रेन्योर और मेंटल हेल्थ एडवोकेट अपने ग्लोबल अचीवमेंट में एक और उपलब्धि ऐड कर दी। पूरा देश दीपिका को बधाई दे रहा है। एंटरटेनमेंट से जुड़ी तमाम खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए India News Entertainment. धन्यवाद।